Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों, IGNOU ने एक बार फिर से दिसंबर 2020 टर्म एग्जाम के लिए Assignment Submission की Last Date फिर से Extend कर दी है। उसके साथ साथ आपके Project Submission, Dissertation, Field Work, Journal, Internship सब की सबमिशन की जो है Last Date Extend करके 31 जनवरी कर दी है। तो दोस्तों, अभी तक आपके जिस भी फ्रेंड ने या आपने अगर Assignment सबमिट नहीं कराया है या प्रोजेक्ट वगैरह रह रहा है आपका सबमिट नहीं कराया है, तो अब इसके बाद कोई भी चांस नहीं मिलने वाला। आप अपना Assignment, Field Work, Journal, Project जो भी है आप 31 जनवरी तक सबमिट करा लीजिए। दोस्तों, Last Date का इंतज़ार करते करते बहुत सारे स्टूडेंट का रह जाता है ये सारी चीज़ें, तो आप कभी भी Last Date का इंतज़ार मत किया करिए। ऐसा भी हो सकता था कि इसके बाद कोई भी डेट ना एक्सटेंड होती तो आपका 6 मंथ वेस्ट हो जाता है, या फिर आप एग्ज़ाम देते फिर थियरी का एग्ज़ाम दे लेते और Assignment Submission रह जाता तो और भी 6 मंथ लेट हो जाता। तो इन सब चीज़ों में आप एक्टिव रहा करो, जैसे भी ये डेट शुरुआत हो फटाफट अपना ये सारी एक्टिविटी करके Assignment हो या फीस हो जो भी है आप सबमिट करा सकते, अ, अ, सब सबमिट करा दिया करिए। तो दोस्तों, एग्ज़ाम फ़ीस की तो डेट एक्सटेंड नहीं हुई, बहुत सारे स्टूडेंट चाह रहे थे एक्सटेंड हो जाए, लेकिन अब एक्सटेंड नहीं होगी। अब जून जुलाई में एग्ज़ाम फिर से जो कंडक्ट कराए जाएंगे, जिसका सबमिशन शुरू होगा आपका मार्च अप्रैल में, तो उसके लिए एक्टिव रहिएगा। जैसे ही शुरुआत हो अपना एग्ज़ाम फ़ीस, Assignment वगैरह भर दीजिएगा। तो अभी अगर Assignment अगर आपने सबमिट नहीं किया तो सबमिट कर दीजिए, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि उनको भी अभी जो 15 दिन का एक्सटेंशन हुआ है उसके अंदर ही अपना जो है Assignment वगैरह सबमिट करा ले। बहुत सारे स्टूडेंट अभी भी सबमिट नहीं करा पाए थे, तो फटाफट अपना ये एक्टिविटी कर लें। अब Last Date का इंतज़ार मत करिए, क्योंकि नेक्स्ट मंथ से फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, फर्स्ट वीक के बाद से, तो अब ये एक्सटेंशन पॉसिबल नहीं है। तो ये था दोस्तों। और इसके साथ साथ जो है आपके Re-Registration की डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है 31 जनवरी तक। जो जनवरी 2021 के लिए Re-Registration चल रहा है second year, second semester, fourth semester, final year में, उसके लिए इसकी भी डेट एक्सटेंड कर दी गई है 31 जनवरी तक। तो अभी तक अगर आपने अपना Re-Registration नहीं किया है नेक्स्ट ईयर सेमेस्टर के लिए, तो आप फटाफट अपना Re-Registration कर लीजिए। Re-Registration कैसे करना है मैं इसका वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाके प्रोसेस फॉलो करके कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों ये था अपडेट, आगे कोई और भी अपडेट आएंगी तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को साथ शेयर करिए। अगर चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहती है। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।